हेलो दोस्तों, omniscient चैनल में आपका स्वागत है और आज आप बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो देखने जा रहे हैं जो कि नियुक्तियाँ हैं, यानी कि जो अपॉइंटमेंट्स हुआ है भारत सरकार द्वारा और अन्य जो भी बहुत महत्वपूर्ण नियुक्तियाँ हैं, चाहे वो राष्ट्रीय हो या अंतर्राष्ट्रीय हो, तो इस वीडियो में आप यही देखने वाले हैं। और दोस्तों, इसे शुरू करने पहले आपसे निवेदन है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को जो सब्सक्राइब कर लें, अगर वीडियो पसंद आता तो शेयर ज़रूर करें और do not forget like and notification को ऑन करना। तो आप आइए शुरू करते हैं बिना विलंब किए हुए। तो दोस्तों देखिए यहाँ नेपाल के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं, तो ये 15 फरवरी 2018 को बने हैं केपी केपी शर्मा ओली, जो कि इकतालीसवें प्रधानमंत्री हैं। कहाँ के? तो ये नेपाल के प्रधानमंत्री हैं। तो अब भूल जाइए पुराने प्रधानमंत्री जो थे शेर बहादुर देउवा, जो कि चालीसवें प्रधानमंत्री थे नेपाल के, और उनके स्थान पे ये केपी यानी केपी का फुल फॉर्म है खड़ग प्रसाद, और शर्मा ओली तो हैं ही। ये एक तरह से इनका झुकाव जो चीन की तरफ ज़्यादा है, और ये दूसरी बार जो है नेपाल के प्रधानमंत्री बने हैं। और मतलब प्रधानमंत्री बनने से पहले ये C P N U M L के अध्यक्ष थे, ठीक है। और इनका जो पहला का, इसके पहले का कार्यकाल था जो प्रधानमंत्री थे वे, तो 11 अक्टूबर 2015 से लेकर 11 अक्टूबर 2015 से लेकर 3 अगस्त 2016 तक ये पहले ही प्रधानमंत्री रह चुके हैं। तो दूसरा टर्म है। और चीन, एक तरह से चीन के तरफ ये झुके हुए हैं, मतलब इनका झुकाव है चीन की ओर ज़्यादा। और ये बहुत कम पढ़े लिखे लोग हैं, चूँकि ssc यानी मैट्रिक लेवल तक ही शायद पढ़े हैं ये, एक तरह समझे कि नॉन मैट्रिक हैं, और पॉलिटिकल पॉलिटिक्स में आने के वजह से इन्होंने आगे की पढ़ाई नहीं किया है। तो खैर देखिए नेक्स्ट जो है भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक कौन है, तो ये हैं नीलम कपूर, ठीक है। नीलम कपूर जो कि 7 फरवरी 2018 को इनकी नियुक्ति की गई है। और इनके बारे में आप जान लीजिए कि ये हैं चौरासी बैच के जो है, मतलब नहीं, ये जो है बिरासी बैच के, 1982 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं नीलम कपूर। जो ये देखिए नीलम कपूर जो है ये हैं बिरासी यानी कि उन्नीस सौ बिरासी बैच के आईएएस हैं। और इससे पहले जो महत्वपूर्ण पद पे ये रह चुकी हैं, तो ये 2010 में राष्ट्रमंडल खेलों के मीडिया ऑपरेशन के प्रमुख भी रही हैं। इसके अलावा यूपीए सरकार में प्रेस सूचना ब्यूरो यानी पीआईबी के महानिदेशक भी रह चुकी हैं। तो ये थे बहुत कुछ खास इनके लिए। और दूसरा बात दोस्तों, ये भारतीय खेल प्राधिकरण का गठन जो हुआ है, तो ये गठन हुआ है उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ चौरासी में इसको स्थापित किया गया है, ठीक है। अब देखिए तीसरा है राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी, जिसको एनएसजी यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, इसके जो डीजी हैं यानी महानिदेशक बनाए गए हैं सुदीप लखटकिया को। नाम भी है लखटकिया और बहुत अच्छे पद पे हैं सुदीप लखटकिया। और 1 फरवरी 2018 को इनकी नियुक्ति की गई है, यानी इन्होंने पद ग्रहण किया है। और दोस्तों ये जो रहेंगे जुलाई 2018 तक रहेंगे, तो काफ़ी समय, बहुत कम समय तक ये रहेंगे, ठीक है। जुलाई 2018 तक ये पद पर बने रहेंगे और उसके बाद फिर चेंज हो जाएगा। इससे पहले जो थे एसपी सिंह थे, सुदीप लखटकिया के पहले जो थे एसपी सिंह थे, एनएसजी के डीजी। और ये अभी जो ये पद पे आए हैं, बने हैं महानिदेशक, तो इसके पहले ये थे सुदीप लखटकिया जो थे सीआरपीएफ के विशेष महानिदेशक थे, ठीक है। तो सीआरपीएफ के विशेष महानिदेशक थे और ये हैं उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईपीएस हैं, जो कि तेलंगाना कैडर से हैं, ठीक है। चौरा उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईपीएस हैं। नेक्स्ट देखिए, तो भारत के चुनाव आयुक्त, ये भारत के चुनाव आयुक्त चीफ इलेक्शन कमीशन नहीं, जो इलेक्शन कमीशन जो है कमिश्नर हैं, तो अशोक लवासा, जो कि 23 जनवरी 2018 को इनकी नियुक्ति की गई है। और इनके बारे में ये है कि तेईस जनवरी को उन्होंने पदभार ग्रहण किया है और ओम प्रकाश रावत का स्थान इन्होंने लिया है, ठीक है। किनका स्थान लिया है? तो ओम प्रकाश रावत का स्थान लिया है, जो पहले चुनाव आयुक्त थे। और ये इनके बाद जो ये, ये सेकंड नंबर के हैं, जो कि मुख्य चुनाव आयुक्त, आप देखेंगे मुख्य चुनाव आयुक्त जो हैं ओम प्रकाश रावत ही बने हैं। और ओम प्रकाश रावत जो है मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं। तो एक्चुअली जो अचल कुमार ज्योति थे उनका जो टर्म पूरा हो गया है, तो इसलिए अचल कुमार ज्योति अब नहीं रहे। ओम प्रकाश रावत है मुख्य चुनाव आयुक्त, जो कि आप यहाँ देख रहे हैं छः नंबर में। तो ये ओम प्रकाश रावत जो है इक्कीस जनवरी 2018 को मुख्य चुनाव आयुक्त जो है बनाए गए हैं। इसके पहले सेकंड थे, सेकंड नंबर के थे, चुनाव आयुक्त थे। तो तो ये इन्होंने जो आ, मतलब प्लेस डिस इन्होंने जो इनके पहले जो थे ओम प्रकाश रावत के पहले अचल कुमार ज्योति थे, तो ये अब नहीं रहे अचल कुमार ज्योति। और ओम प्रकाश जो हैं रावत ये बने हैं मुख्य चुनाव आयुक्त। अब दोस्तों देखिए अशोक लवासा के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए कि जो चुनाव आयुक्त जो है ये सेकंड नंबर के हैं और तीसरे स्थान पर है सुनील अरोड़ा हैं, जो कि वो भी नए ही बनाए गए हैं। तो सुनील अरोड़ा यानी तीन जो चुनाव आयुक्त तीन होते हैं, तो एक तो, तो है मुख्य चुनाव आयुक्त जो कि ओम प्रकाश रावत बने हैं, और दो इसके अलावा चुनाव आयुक्त होते हैं जो कि एक सेकंड नंबर में अशोक लवासा हैं और थर्ड नंबर पे सुनील अरोड़ा। और अशोक लवासा जो है अक्टूबर 2022 तक रहेंगे, पद पे बने रहेंगे। तो ये अभी जो नियुक्ति हुई है जनवरी दो हज़ार तेईस जनवरी 2018 को नियुक्ति हुई है, तो ये अक्टूबर 2022 तक अपने पद पर बने रहेंगे। इसके बाद अगर परंपरागत रूप से इनका इनको नहीं कुछ अगर कोई प्रॉब्लम होती है, सरकार अगर परंपरा अपनाती है, तो ये मुख्य चुनाव आयुक्त भी बन बनेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट ये पांचवा नंबर में विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के बारे में देखिए, तो ये इसके निदेशक जो है एस सोमनाथ को बनाया गया है। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के निदेशक किन्हें बनाया गया, तो ये बनाया गया है एस सोमनाथ को, ठीक है। ये बाईस जनवरी बाईस जनवरी 2018 को बने हैं और के सिवन के जो के सिवन जो जिनको इसरो का अध्यक्ष बना दिया गया, उनके स्थान पर ही इनको जो नियुक्त किया गया है। तो ये थे कुछ खास और इम्पोर्टेंट जिसके बारे में। अब देखिए, बहुत समय आपका ज़्यादा नहीं लगे, क्योंकि ये नए थे, इसके पहले मैंने एक वीडियो बना रखा है जिसमें डिटेल है। तो दोस्तों, ये ये जो वीडियो है, आप अगस्त तक इसमें है, टोटल डिटेल है, तो मैं तेज़ी से मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ, ठीक है। ये नए नए हैं। आप देखिए, जो ये, ज, ये जनवरी के जो नियुक्तियाँ हैं इनसे ही संबंधित थे और कुछ खास बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आइए देखिए नेक्स्ट जो है, ये सत्रह जनवरी को बनी है, बने हैं, कौन बने हैं? तो गुरवीर सिंह ग्रेवाल बने हैं, न्यू जर्सी के अटॉर्नी जनरल बनाए गए। ये पहले सिख हैं, अमेरिका के, मतलब पहले सिख हैं जो अटॉर्नी जनरल बनाए गए हैं। फिर इसरो के अध्यक्ष जो हैं, इसरो के अध्यक्ष के सिवन हैं, के सिवन, और ये 10 जनवरी 2018 को इनकी नियुक्ति हुई है। और इसके बाद है उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार राजेंद्र खन्ना है, जबकि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल हैं, ये उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है, ठीक है। और 2 जनवरी को इनका हुआ है नियुक्ति। फिर सेम सेम है, कोई बात नहीं है, डबल टाइपिंग है, खैर। अब देखिए इन्फोसिस के जो है सीईओ और एमडी हैं वो बनाए गए हैं सलील पारेख को, सलील पारेख को बनाया गया इन्फोसिस के, जो कि 2 जनवरी 2018 से 5 साल के लिए रहने वाले हैं। नेक्स्ट है 12 नंबर में भारत भारत के विदेश सचिव जो हैं विजय केशव गोखले को बनाया गया है, तो इसको याद रखेंगे। विजय केशव गोखले जो भारत के विदेश सचिव हैं, 1 जनवरी 2018 को इनकी नियुक्ति हुई है। फिर है यूनिसेफ के कार्यकारी निदेशक, ठीक है, यानी कि एग्जीक्यूटिव जो है डायरेक्टर हैं, वे हेनरिटा एच फोर को बनाया गया है 1 जनवरी 2018 को ही। तो ये सब नए साल में बनाए गए हैं। अब देखिए पंद्रहवें वित्त आयोग के संयुक्त सचिव जो है, एक्चुअली यहाँ पर मिस्टेक है थोड़ा सा। तो दोस्तों ये पंद्रहवें वित्त आयोग के सचिव हैं अरविंद मेहता हैं, ठीक है, अरविंद मेहता, थोड़ा सा प्रॉब्लम था यहाँ पर तो मैंने सुधार लिया इसको। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री के आर्थिक प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद में संयुक्त सचिव जो है किसे बनाया गया है? सुमिता मिश्रा को बनाया गया है। नेक्स्ट है भारतीय सांस्कृतिक संबंध और संबंध परिषद जिसको आईसीसीआर भी कहते हैं, और इसके अध्यक्ष कौन बने हैं? तो विनय सहस्त्रबुद्धे बने हैं इसके। इसके बाद नेक्स्ट है सत्रह सत्रह नंबर में गुजरात के उप मुख्यमंत्री किन्हें बनाया गया है? तो नितिन पटेल को बनाया गया है। नेक्स्ट है गुजरात के मुख्यमंत्री जो कि दूसरी बार बने हैं, कौन बने हैं? तो विजय रूपानी बने हैं, ठीक है, विजय रूपानी बने हैं ये, और 26 दिसंबर 2017 को उनकी नियुक्ति हुई है, आ, मतलब इन्होंने शपथ ग्रहण किया है। फिर है एनसीसी यानी नेशनल कैडेट कोर के महानिदेशक यानी डीजी जो है लेफ्टिनेंट जनरल बीएस सहरावत को नियुक्त किया गया है। ये बाईस दिसंबर दो हज़ार सत्रह को बने हैं। नेक्स्ट तो ये है मुख्य मुख्य सचिव यानी ठीक है, होम सेक्रेटरी जो कि नई दिल्ली के हैं, अंशु प्रकाश को बनाया गया है। राष्ट्रीय मुनाफाखोरी रो मुनाफाखोरी रोधी प्राधिकरण इसके अध्यक्ष हैं बद्री नारायण शर्मा, ठीक है, कौन? बद्री नारायण शर्मा है, अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार सत्रह को इनकी नियुक्ति हुई है। फिर केंद्रीय जल संसाधन के सचिव कौन है? तो ये हैं उपेंद्र प्रसाद जो है सिंह, उपेंद्र प्रसाद सिंह है, सत्ताईस नवंबर 2017 को इनकी नियुक्ति हुई है। फिर है जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी में भारत के शेरपा किन्हें नियुक्त किया गया है? शक्तिकांत दास को नियुक्त किया गया है। उसके बाद चौबीस नंबर में डब्ल्यू एच ओ के उप महानिदेशक जो कि सौम्या स्वामीनाथन बनी है, नियुक्त की गई हैं और ये 26 नवंबर 2017 को नियुक्त हुई हैं। पहली भारतीय महिला हैं, पहली भारतीय महिला नागरिक है जिनको डब्ल्यू एच ओ के उप महानिदेशक पद पर नियुक्त किया गया था, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये उप महानिदेशक है, ठीक है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखिए यूनेस्को के जो है महानिदेशक डीजी, और ये थे उप महानिदेशक, यूनेस्को के महानिदेशक बने ऑद्रे अजोले, जो कि 10 नवंबर 2017 को इनको नियुक्ति हुई है। तो उप निदेशक पद पर भारतीय महिला हैं, तो बहुत ये, ये गौरव की बात है, ठीक है। नेक्स्ट है 26 नंबर में भारत की पहली ट्रांसजेंडर पुलिस कांस्टेबल जो कि जिनका नाम है गंगा कुमारी है, ये 13 नवंबर 2017 को राजस्थान में बनी है और इन्होंने इसके लिए जो है हाईकोर्ट में, हाईकोर्ट के द्वारा ये दिया गया है इनको, ठीक है, हक ये मिला है, हक इनको राजस्थान हाईकोर्ट के द्वारा मिला है। तो जो राजस्थान में जो हाईकोर्ट है उनके द्वारा ये डिसीजन दिया गया है, तब वहाँ की राजस्थान पुलिस ने जो है इनको ये ट्रांसजेंडर होते हुए भी इनको पुलिस कांस्टेबल में नियुक्त किया गया है। सत्ताईस नंबर में है अमेरिका के निचले सदन में, ठीक है, निचले सदन में चुनाव जीतने वाली पहली ट्रांसजेंडर, तो ये भी ट्रांसजेंडर से जुड़ा हुआ है, ये डानिका डानिका रोम है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है news, इस तरह का news पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने इसे यहाँ पर लिया है आपके लिए। फिर देखिए अट्ठाईस नंबर में है वित्त सचिव भारत सरकार के कौन है, तो ये अभी हसमुख अधिया हैं जो कि 6 नवंबर 2017 को बनाए गए हैं। फेडरल रिजर्व रिजर्व bank जो कि अमेरिका में है, न्यूयॉर्क में है, और इसके प्रमुख जो है कौन है, तो जेरोम पावेल है, ठीक है, ये जो कि तीन नवंबर दो हज़ार सत्रह को नियुक्त हुए हैं। N I A N I A के महानिदेशक यानी डीजी किन्हें बनाया गया, तो योगेश चंद्र मोदी को बनाया गया है तीस अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को। उसके बाद उत्तराखंड के मुख्य सचिव किन्हें बनाया गया, तो उत्पल कुमार सिंह को बनाया गया है। फिर बाईस नंबर, बत्तीस नंबर में सीबीआई के विशेष महानिदेशक राकेश अस्थाना को नियुक्त किया गया है, जो कि 22 अक्टूबर 2017 को है।
उसके बाद तैंतीस नंबर में है पाकिस्तान में जो है भारत के उच्चायुक्त जो है अजय बिसारिया को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है चौंतीस नंबर में चीन में भारत के अगले राजदूत जो हैं, यानी भारत के जो राजदूत हैं, वे बने हैं गौतम बाम्बले, बम्बाले बने हैं, ये गौतम बम्बाले चीन में है। और F D D I F D D I ठीक है, एफ डी डी I के चेयरमैन जो है अनुपम खेर को बनाया गया है। नेक्स्ट है छत्तीस नंबर में पाकिस्तान के नौसेना प्रमुख कौन है? तो ये एडमिरल ज़फ़र हैं, जो कि एडमिरल ज़फ़र महमूद अब्बासी हैं। सात अक्टूबर 2017 को बने हैं ये। एसबीआई के अध्यक्ष वर्तमान में भी हैं रजनीश कुमार, जो कि चार अक्टूबर 2017 को नियुक्त किए गए हैं ये। बिहार के राज्यपाल हैं ये सत्यपाल मलिक हैं, चार अक्टूबर से ये नियुक्त हुए हैं। इसके पहले रामनाथ कोविंद थे और जस्ट इनके रामनाथ कोविंद के पहले जब उन्होंने इस्तीफा दिया तो केसरीनाथ त्रिपाठी को जो है कार्यभार दिया गया, लेकिन परमानेंट रूप में इनको नियुक्त किया गया सत्यपाल मलिक को। चार अक्टूबर 2017 को इन्होंने शपथ ग्रहण किया है, लिया है। अब है उनचालीस नंबर में है ओएनजीसी के चेयरमैन जो हैं शशि शंकर हैं। नेक्स्ट है एसएसबी के महानिदेशक जो हैं, एसएसबी के महानिदेशक रजनीकांत मिश्रा को बनाया गया है। अब इकतालीस नंबर में डोनाल्ड ट्रंप के मुख्य प्रेस उप सचिव कौन है? तो भारत राज शाह है, राज शाह तो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। भारतीय वरिष्ठ महिला हॉकी टीम के कोच जो है हरेंद्र सिंह हैं, ठीक है। पीटीआई यानी प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो विवेक विवेक गोयनका को बनाए गए हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए नीति आयोग के उपाध्यक्ष जो हैं राजीव कुमार हैं और एक सितंबर एक सितंबर 2017 की इनकी नियुक्ति हुई है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, और ये याद रखेंगे दोस्तों राजीव महर्षि हैं, इकतीस दिसंबर इकतीस अगस्त 2017 को नियुक्त किए गए हैं। तो ये तो आप याद रख लीजिए, नीति आयोग भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक, एकदम ध्यान रखना है। अब ये देखिए चुनाव आयुक्त हैं, ये तीसरे चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा, जिनको नियुक्ति इकतीस अगस्त 2017 को ये हुआ है। और मैंने इस वीडियो में शुरू में बताया जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं और जो सेकंड चुनाव आयुक्त हैं उनके बारे में मैंने बता दिया पहले ही। अब उबर के सीईओ हैं दारा खुसरोशाही। फिर देखिए अब सर्वोच्च न्यायालय के पैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश जो कि दीपक मिश्रा हैं, और ये इनकी नियुक्ति जो हुआ है मतलब 28 अगस्त 2017 को हुआ है, ये 2 अक्टूबर 2017 तक मतलब 2017 को ये सेवानिवृत्त होंगे, तो अक्टूबर तक भी मुख्य न्यायाधीश जो हैं, ठीक है, chief justice of India CJI जो है दीपक मिश्रा ही हैं। अभी इनको लेकर विवाद हो गया था तो सुर्खियों में रहे हैं, तो हो सकता है कि ये एग्जाम में पूछ लिया जाए, ठीक है। अब नेक्स्ट है राजीव गाबा। राजीव गाबा इनको भी याद रखना होगा आपको दोस्तों, केंद्रीय गृह सचिव हैं, इकतीस अगस्त 2017 को इनकी नियुक्ति हुई है। फिर एयर इंडिया के चेयरमैन जो बनाया गया राजीव बंसल को बनाया गया है और 24 अगस्त को इनकी नियुक्ति हुई है। तो दोस्तों ये थे 50 टॉप जो है नियुक्तियां जिनके बारे में आज आपने देखा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करें, कमेंट करें और दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, ठीक है। और प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, जानकारी बहुत अच्छी है, आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों, कम से कम तीन लोगों को। Do not forget like and notification को ऑन करना तो नहीं भूलना है, घंटी जो बेल आइकन के रूप में इसको उठा दीजिए जल्दी से। तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक, धन्यवाद।